नमस्कार, quick india चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि गूगल फाइल को डाउनलोड कैसे करते हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप भी अपने फ़ोन में गूगल फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं, आप जानना चाहते हैं कि गूगल फाइल से क्या होता है, तो गूगल फाइल से आप अपने फ़ोन में जो भी फाइल होता है वो चीज़ को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि फाइल में जाके फ़ोटो देख सकते हैं, फ़ोटो को डिलीट कर सकते हैं, वहाँ पे बहुत सारा चीज़ कर सकते हैं। तो गूगल फाइल को डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्या करना है कि गूगल फाइल आपको टाइप करना है। टाइप करने के बाद यहाँ से इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद अगर आपके फ़ोन में पहले से गूगल फाइल होगा तो यहाँ पर आपको अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपके फ़ोन में यहाँ से अपडेट भी होगा तो यहाँ पर आपको ओपन का ऑप्शन आएगा। अगर आपके फ़ोन में यहाँ पर गूगल फाइल डाउनलोड नहीं है तो आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा, तो वहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से हमें अपडेट का ऑप्शन आया हुआ है तो यहाँ से इसको हम अपडेट कर लेते हैं। अब यहाँ से आपको क्या करना है कि कट कर देना है। कट करने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में कहीं पर भी इसमें आपको गूगल फाइल दिख जाएगा तो आपको क्या करना है कि उसको ढूंढ लेना है। ढूंढने के बाद अब आपको क्या करना है कि उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा, तो आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ से परमिशन मांग रहा है तो आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में जो भी फ़ोटो वोटो है यहाँ पर दिखा रहा है। यहाँ से आप देख सकते हैं कि यहाँ से आपका फ़ोन में कौन कौन सी चीज़ डाउनलोड है, यहाँ से डाउनलोड फाइल को देख सकते हैं, यहाँ से वीडियो देख सकते हैं और यहाँ से इसको डिलीट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में गूगल फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।